अब हम चलते हैं सीखते हैं हमारे इस कार्ड को जिसका नाम है The Lovers The Lovers का जो ये कार्ड है इस कार्ड का नमबर है नमबर 6 नमबर जो होता है 6 वो डिनोट करता है वेनस के प्लानेट को और वेनस से हमी क्या मिलता है लग्शिरी भी मिलती है फैमली भी मिलती है और ब्यूटी भी मिलती है So वेनस सिगनिफाइज ब्यूटी कुछ लोग आपने देखा होगा ना कि बहुत पैशनेबिल हैं चाहिए उनके पास रिसॉर्सेस कम भी होँ तब भी जो भी नया ट्रेंड होगा जो भी नई चीजे मारकेट में चल रही होँगी उन्ही रिसॉर्सेस में से मैनेज करके वो कुछ ना कुछ ऐसा बना लेंगे हमेशा स्टाइलिश लगेंगे सो वीनस इस ब्यूटी, फैशन, जो भी हमारी लाइफ में ये सारे अच्छी चीजे आती हैं कार, विहिकल, अच्छा घर, ये सारे जो लग्शिरीज होते हैं ये भी हमें मिलते हैं वीनस से उसके बाद हमारी family life family का life मतलब कुछ भी हो सकता है हमारे parents हो सकते हैं हमारी siblings हो सकते हैं या फिर हमारी romantic relationship हो सकती है मतलब husband wife की relationship girlfriend boyfriend relationship ये सारी चीज़े Venus से denote की चाहती है यहाँ पे इस card में आप देखेंगे जो background है वो background बिलकुल yellow है और ये card भी बहुत ज़ादा positive card है इसलिए यहाँ पे आप बोल सकते हैं कि इस person को luxuries भी मिलेंगी इस person को comforts भी मिलेंगे और romantic life का ही specially card है तो वो भी अच्छे जाएगी ये दिखें यहाँ पे ये sun है ये आप दिखेंगे ना तो ये sun है और ये जो sun है इतनी bright और इतनी long rays इस sun से निकल के आ रहे है sun की जो rays है वो बहुत ज़ादा long rays है और वो yellow environment में long rays है इसलिए यहाँ से हमें ये दिखाई देता है कि एक नई बिनेंग की फिरुवात हो सकती है जब भी सूरज उपता है तो एक नया दिन शुरू होता है आपका जो दिन है वो खतम कब होता है जब सूरज डलता है और हिंदू शास्त्र के हिसाब से तो जो हमारा नया दिन है वो बारा बजे नहीं शुरू होता हमारा नया दिन सूर्य अदे से स्टार्ट होता है और तभी एक नई चीज की शुरूवात होती है तो इसलिए आप बोल सकते हैं इस कार्ड में लग्शिरी, फैमिली, ये सब चीजों के साथ सार ये नियू बिगिनिंग्स का भी कार्ड है यहाँ पे आपको अच्छी सी फेरी दिख रहे हैं है ना ये गौड फेरी दिख रहे हैं और इनके विंग्स हैं ये गौड फेरी भी है यहाँ पे और उनके विंग्स भी हैं यहाँ पे और एक हाथ इनका यहाँ masculine personality को male personality को bless कर रहा है और इनका ये जो दूसरा हाथ है ये bless कर रहा है female personality को इसलिए यहाँ पे गौड की blessings आपके साथ बहुत जाधा है आप जो काम चाहेंगे वो fulfill कर लेंगे आपके मन में जो इच्छाएं होंगी, जो desires होंगी, जो hidden desires होंगी, जो भी चीज़ें होंगी, वो fulfill होंगी यहां आप देख रहे हैं कि male और female ये दोनों ही nude personalities हैं इसका मतलब कि यहां पे जिस भी person के लिए card निकाला है physical attraction है एक अच्छी physical bonding भी है और physical attraction भी है यहां यह जो female personality है इनकी पीछे भी एक tree है जिसमें कुछ fruits आ गए है मतलब जो past में hard work किया है इन fruits का मतलब क्या है कि जो past का hard work आपने किया है अब उसके fruits को reap करने का time आ गया है अब आपको उसके जो अच्छे फल होते हैं वो मिलेंगी और मेल के पीछे ये tree में क्या दिख रहा है हमें fire यहां भी दिखेंगे तो ये मेल के पीछे हमें fire दिख रहा है fire क्यों दिख रहा है क्योंकि female और male ठीक है female versus male इन लोगों में except जो physical appearance का difference होता है और क्या difference होता है female को भगवान ने physiologically ही थोड़ा सा soft hearted बनाया है और जो male होता है male को भगवान ने physiologically ही थोड़ा सा जादा practical बनाया है तो male के पीछे जो ये fire है ये show कर रहा है कि ये जो भी person है अब ये दो लोग तो होंगे नहीं जो reading करा रहे हैं एक ही person आपसे reading करवाएंगे तो आप ये बोलेंगे कि जो भी यहाँ पे इंसान है उसके अंदर ये male और female दोनो qualities है उनकी अंदर softness भी है उनकी अंदर practicality भी है कुछ काम करने के लिए एक aggression भी है इन दोनों के लिए beach में ये mountain आ रहा है Mountain always and always means stability है Mountain का मतलब हमेशा होता है stability और mountain को अगर मैं यहाँ beach में से line बनाओ तो almost equal distance पे male है almost equal distance पे female है मतलब ये card किस चीज़ का card है ये card है balance का आपको balance रखने की balance बनाने की जरूरत है और life में आपको balance मिलेगा last एक चीज़ है जो हमें देखनी है यहाँ पे बहुत सारे clouds दिखाई दे रहे angel की blessings तो है लेकिन ये male और female से शुरू होते हुए ये बहुत सारे clouds हैं यहाँ पे जो हमको दिखाई दे रहे ये clouds क्या signify करते है what exactly is signified by these clouds जब भी tarot cards में आपके पास clouds बने हुए आएंगे तो clouds का मतलब होता है thoughts तो एक हम ये भी कहेंगे कि mountain है उसके उपर clouds है आपके thoughts आपको balance करने की ज़रूर रहे दूसरी चीज यहाँ पे ये भी कहेंगे कि आपके पास options बहुत सारे है options are many और आपको prioritize करना है कि आपको क्या चीज go ahead करने है you need to prioritize आपके पास बहुत options है लेकिन आपको prioritize करने की ज़रूरत है इस time कि आपको कौन सी चीज को लेके आगे बढ़ना है अगर कोई business के लिए आपसे बात करता है तो आप क्या बोलेंगे सब कुछ बहुत अच्छा है आप practical भी होंगे जहाँ practicality की ज़रूरत है बहुत सारी आएंगे आप बोलेंगे new beginning का time है आपको इस business से luxury मिलेगी comforts मिलेंगे सब कुछ अच्छा होगा जितनी आपने महिनत की है आपको वो सब कुछ मिलेगा भगवान आपके साथ है भगवान का आश्रवाद है आपके पास आप जो चाहेंगे जैसा चाहेंगे वैसा सब कुछ होगा लेकिन आपके पास बहुत options आएंगे और आपको उनमें से prioritize करने की ज़रूरत पड़ी अगर आपने prioritize नहीं किया तो आपको problem होगी so please remember this is one of the key words here options are too many you have to prioritize कभी-कभी ये card extra marital relationship को भी दिखा सकता है मेरे husband का या मेरी wife का या मेरे partner का extra marital relationship हो सकता है तो इस card में आप बोलेंगे yes की chances बहुत ज़ादा है extra marital की भी ये बहुत अच्छा card है आपके partner physically attracted है आपसे लेकिन attraction की chances भी बहुत ज़ादा बनते हैं इस card में अब directly आप अपने client को बोलेंगे तो उनको बहुत hurt होगा and everybody is not brave enough to be able to take such things इसलिए आपको उन्हीं क्या समझाना है कि देखें जो भी है वो है लिकिन आपको क्या करना है आपको सिर्फ एक चीज करने है आप हो सकता है कि आपके spouse का या आपके partner का जो ध्यान है थोड़ा इधर उधर बढ़के लिकिन आपको कोशिश करने है कि आप दुबारा से उस ध्यान को अपने पास कीच कर ले आए बस यही एक चीज है जो आपको उन्हें बोलनी है जो आपको उन्हें बतानी है यही सब कुछ था इस card में अगर health के लिए भी आता है तो बहुत अच्छा card है suppose किसी को कोई बिमारी लंबी बिमारी चलती आ रही है और वो पूछ रहे है क्या बिमारी ठीक हो जाएगी तो आप बोलेंगे कि of course ठीक हो जाएगी लेकिन उस बिमारी को ठीक करने के लिए आपना बहुत इधर उधर बटक रहे है because options are too many in this card आपको बोलना है आप इधर उधर बहुत जादा बटक रहे है कभी-कभी होता है ना कि हम हर डॉक्टर के पास चले जाते हैं और हर तरह की दवाई खाने की कोशिश करते हैं तो बस वही नहीं करना है एक जगा जाएगे have faith in one doctor, in one treatment, in one type of medication उसे follow कीजिए बहुत bright chances है भगवान आपको ज़रूर help करेंगे in overcoming your problem and soon you are going to be in a very good state of health इसी तरह से card जिस भी तरह की question के लिए आता है आपको context समझ के card को हर तरह से interpret करना है उस context में questions आपके पास कुछ भी आ सकते हैं आपको यह समझना पड़ेगा कि card आप से कहना क्या चाहरा है बस एक बार अगर आप यह समझ जाते हैं कि card exactly आपको क्या बता रहा है then आपको अच्छी तरह से समझ आ जाता है कि कोई भी question है अब इस question को हमें interpret कैसे करना है अपने client के लिए Thank you so much This was all about my lecture number 12 अगर आपको lecture अच्छा लगा Please like, share and subscribe और अब मैं आपसे मिलूंगी अपने next lecture में Thank you so much